Hello students, welcome to my channel Kriti's coding. C language की इस सीरीज़ में आपका स्वागत है। हम Pattern वाले सीरीज़ में टेंथ नंबर Pattern की ओर आगे बढ़ते हैं। तो हमारा आज का वीडियो लेक्चर टेंथ नंबर Pattern की ओर है। तो हम देखते हैं हमारा टेंथ नंबर Pattern क्या है। तो आइए, तो ये रहा हमारा टेंथ नंबर Pattern. तो ये हमको आउटपुट स्क्रीन में प्रिंट करवाना है। तो यही आउटपुट स्क्रीन में प्रिंट कराने के लिए हमारा बेसिक coding वही रहेगा जो हमारा था बेसिक coding, और फोर स्टेप्स भी वही रहेंगे, बट इसमें कुछ कंडीशन चेंज हो गए। ओके, बट फोर स्टेप को हमको कंप्लीट करके हमको इफ़ कंडीशन को निकालना है और कितने रो और कितने कॉलम से इसको पहले निकालना है। तो स्टेप वन में हमको कितने रो और कितने कॉलम है ये हम पहले निकाल लेते हैं। स्टेप वन की ओर आगे बढ़ते हैं और स्टेप वन में हमको रो और कॉलम निकालना है। ओके, फिर उसके बाद स्टेप टू, थ्री और फोर को सॉल्व करके हम coding को सॉल्व करेंगे। ओके, और इससे पहले हम एक बार बेसिक कोड्स को देख लेते हैं। अगर आपको बेसिक कोड्स को देखने में कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी दिक्कत हो, तो आप Pattern का फर्स्ट वीडियो लेक्चर को ज़रूर देख लीजिएगा। तो ये रहा हमारा बेसिक कोड्स, जिसमें हमको यहाँ पर इफ़ कंडीशन निकालना है, प्रिंट क्या करवाना है वो लिखना है, ठीक है। और For loop का बेसिक कोड ये रहा। आपको बेसिक कोड्स में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप फर्स्ट वीडियो लेक्चर को देख सकते हैं आराम से, ठीक है। फर्स्ट वीडियो लेक्चर को देखिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैंने देखा था कि सेवन्थ रो और सेवन्थ कॉलम थे, तो हमने यहाँ लिख लिया। अब इसके बाद हमें यहाँ पर क्या करना है, फर्स्ट कंडीशन निकालना है इफ़ में। और हमारा पहला वैल्यू देखें Pattern में क्या है, डिक्रीज है ऊपर की ओर, यानी हमारा रो में वैल्यू हमारा क्या हो रहा है, रो में वैल्यू पहले इंक्रीज कर रहा है देन डिक्रीज कर रहा है। इसीलिए जब के का वैल्यू रो नंबर फोर में आ जाएगा तब तक वैल्यू इंक्रीज करेगा देन वैल्यू डिक्रीज करेगा। तो ये एक बार हम समझ लेते हैं कि एक अलग वेरिएबल माने हैं जिसका वैल्यू इनिशियली इंक्रीज करता है देन डिक्रीज करता है। तो हमारा यहाँ पर कहाँ पर कंडीशन लिखा आएगा, आई कॉलम, माने यहाँ आई रो में जब इंटर करेगा तब वहाँ पर कंडीशन लिखाएगा। तो हम एक बार स्टेप्स की ओर आगे बढ़ते हैं। तो सेवन्थ रो और सेवन्थ कॉलम तो हमने लिख लिया है। अब इसके बाद स्टेप टू की ओर हम आगे बढ़ते हैं। तो हमारा स्टेप टू क्या होता है कि जिस जिस रो और कॉलम में हमको प्रिंट करवाना रहता है उसको हम उसी टाइप से लिखते हैं। तो स्टेप्स टू की ओर आगे बढ़ें। जिस जिस रो और कॉलम में हमको प्रिंट करवाना है उसको हम इसी प्रकार लिखेंगे। और आई और जे वेरिएबल, आई वेरिएबल को हमको रो मानना है और जे को हमको कॉलम मानना है। तो देखिए यहाँ पर क्या डिफरेंस है, यहाँ पर यही डिफरेंस है कि यहाँ पर कॉलम में चेंज हो रहा है ना हो रहा है, या रो और कॉलम दोनों में चेंज हो रहा है। तो हमको रो को अगर हम कंसीडर कर लेते हैं आई, तो हमारा For loop के रो के बाद हमारा वैल्यू फोर तक इंक्रीज किया है आई का स्टार वैल्यू, देन उसके बाद डिक्रीज करना स्टार्ट हुआ है। तो आई एक वेरिएबल मान लिए जो रो को कंसीडर करता है और एक जे वेरिएबल जो कि कॉलम को कंसीडर करता है। तो जे एक वेरिएबल मान लिए जो कॉलम को कंसीडर कर रहा है हमारा। अब इसके बाद हमारा जितना भी रो नंबर है उसको हम डिफाइन कर देते हैं। सेवेंथ, सेवेंथ रो है, okay, then six and seven. इसके बाद हमारा क्या आता है, जिस जिस रो में हमारा प्रिंट हुआ है वो वो हमको लिखना है, तो हम वो भी लिख लेते हैं। हमारा फर्स्ट कहाँ, सेवेंथ रो में प्रिंट हुआ है ओनली। उसके बाद हमारा कहाँ प्रिंट हुआ है, उसके बाद जैसे यहाँ पर फर्स्ट हमारा कंडीशन आता है तो हमारा फोर्थ, फोर्थ रो में यहाँ पर प्रिंट हुआ है। ओके, तो फोर्थ रो लिख लेते हैं, यानी वही वही नंबरिंग करेंगे जहाँ जहाँ पर मेरा प्रिंट हुआ है, तो उसको नंबर वाइज हम लिख लेते हैं। हमने इसका सेम स्ट्रक्चर यहाँ पर रो और कॉलम वाइज हमने बना लिया है। अब हम एक्स्ट्रा वेरिएबल के तक मानेंगे, के एक एक्स्ट्रा वेरिएबल मानेंगे जिसका वैल्यू यहाँ डिक्रीज और इंक्रीज करेगा। तो उसको वेरिएबल मानने से हमारा क्या लाभ है कि पहले ही रो का वैल्यू इंक्रीज करवाना है फिर डिक्रीज कराना है। तो अब हम स्टेप थ्री की ओर बढ़ते हैं, जिससे हमको अच्छे से जानकारी अच्छे से पता चल जाएगा कि हमको कौन सा वैल्यू कहाँ इंक्रीज और डिक्रीज करना। उसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है कि क्या ऐसा कंडीशन लिखे जो सारे रो और कॉलम को सेटिस्फाई करे। ओके, तो हमको एक फॉर्म लिखना है जेम में जो कि सारे कंडीशन को सेटिस्फाई करे। तो मान लीजिए हम फोर, फोर्थ रो और कॉलम को हम मानते हैं। ओके, तो फोर्थ से हम शुरू करते हैं। तो हम ऐसा क्या कंडीशन लिखे फोर्थ में जो कि इसको सेटिस्फाई करे, यानी वैल्यू वन और सेवन के बीच में हो। अगर हम ऐसे लिखे जे ग्रेटर देन जे अगर less than greater than equal to greater than equal to one, माने वन से वैल्यू बड़ा हो और हमारा कंडीशन क्या सेटिस्फाई करेगा, वन से बड़ा हो कोई ऐसा वैल्यू जो वन से बड़ा हो और सेवन से छोटा हो। तो ऐसा दुनिया में two three four five six value है जो कि वन से बड़ा है और सेवन से छोटा है, यानी बोथ कंडीशन मेरा सेटिस्फाई हो रहा है। यानी यहाँ पर हम एंड ऑपरेटर का यूज़ करेंगे। तो हम एंड ऑपरेटर का यूज़ करते हैं, then J less than equal to seven, ये हमारा कंडीशन हुआ। अब सारे टर्म हम इस कंडीशन में लिख लेते हैं, उसके बाद आगे हम स्टेप सोचेंगे इसके बाद हमको क्या करना है। ओके, तो इसका कंडीशन हमने यहाँ पर लिख लिया। अब हम इस कंडीशन को एक जनरलाइज फॉर्म में लिख सकते हैं। इस जनरलाइज फॉर्म को हमको लिखना है। जनरलाइज फॉर्म को हम स्टेप फोर में लिखते हैं, तो स्टेप फोर की हम आगे बढ़ते हैं। तो स्टेप फोर में हमको जनरलाइज फॉर्म लिखना है। तो ऐसा क्या करें, यहाँ पर वैल्यू देखिए आई के फॉर्म में लिखना है और इसको one two three four five six seven eight increasing order, यहाँ पर पहले इंक्री डिक्रीज कर रहा है वैल्यू, देन फोर, जब फोर रो में आ जा रहा है मेरा वैल्यू देन इंक्रीज करने लग रहा है। फिर यहाँ पर इंक्रीज कर रहा है वैल्यू, देन जैसे ही फोर रो में आ रहा है डिक्रीज कर रहा है, मतलब अपोजिट हो रहा है। क्या हो रहा है कि यहाँ दो कंडीशन मैंने लिखा है, एक ग्रेटर देन इक्वल टू, एक लेस देन इक्वल टू। तो ग्रेटर देन इक्वल टू में जहाँ पर इंक्रीज कर रहा है वही एंड के बाद वो वैल्यू डिक्रीज कर रहा है, और वही ग्रेटर देन इक्वल टू में जहाँ पर वैल्यू इंक्रीज कर रहा है वही वहाँ पर लेस देन इक्वल टू में डिक्रीज कर रहा है। तो ये कंडीशन दोनों ही अपोजिट हो गया है। तो फोर्थ स्टेप में हम जनरलाइज फॉर्म में कैसे लाएंगे, तो हम एक्स्ट्रा वेरिएबल एक मान लेते हैं के, जो कि कॉमन वैल्यू मेरा यहाँ पर दे रहा हो। तो एक्स्ट्रा वेरिएबल अगर हम यहाँ के मान लेते हैं, के वैल्यू एक्स्ट्रा मान लेते हैं जो मेरा कॉमन वैल्यू दे रहा हो, तो इसको हम लिख सकते हैं, यानी मेरा वैल्यू यहाँ पर क्या हो रहा है, पहले वन, माने के का वैल्यू पहले वन, उसके बाद देन मेरा टू वैल्यू हो जा रहा है, देन थ्री, देन फोर, ठीक है। देन फोर के बाद ही हमारा वैल्यू, एक वैल्यू को कंसीडर कर लिया जाए तो फिर फोर के बाद ही हमारा वैल्यू डिक्रीज करना स्टार्ट कर रहा है। तो यानी फोर के बाद थ्री, टू एंड देन वन। तो ये हमारा कॉमन एक वैल्यू मान लिए, ये कॉमन के का वैल्यू मान लिया। अब इसको हम जनरलाइज फॉर्म में किस प्रकार से लाएंगे, तो अगर यहाँ पर स्टेप फोर में ही हमको जनरलाइज फॉर्म में लिखना है, J less than greater than equal to क्या लिखे ऐसा कि मेरा वो फॉर्म में आ जाए, माने के का वैल्यू को यूज़ करके हमको जे का वैल्यू को बनाना है। तो अगर हम फाइव माइनस के लिख दें, यानी five minus one then four हो जाएगा, five minus two then three, five minus three two, five minus four one, five minus three two, five minus two three and five minus यहाँ पर फोर, फाइव माइनस वन फोर। तो यानी फाइव माइनस के अगर लिख देते हैं हम यहाँ पर, फाइव माइनस के अगर लिख देते हैं value and then and operator का यूज़ किए, then J less than equal to मेरा कौन सा वैल्यू यहाँ पर लिख सकते हैं, अगर यहाँ पर थ्री प्लस के लिख देते हैं, यानी थ्री प्लस के यानी three plus one four, three plus two five, वही नीचे में देखिए थ्री प्लस वन फोर भी आ जा रहा है। तो अगर हम थ्री प्लस अगर वन माने के लिख देते हैं तो मेरा वैल्यू अच्छे से जनरलाइज फॉर्म में आ चुका है। तो इससे हम क्या देखें कि हम एक्स्ट्रा वेरिएबल का यूज़ करके आसानी से इसको जनरलाइज फॉर्म में ला दिए। अब यही हमको इफ कंडीशन में लिखना है और यहाँ पर चूंकि यहाँ पर रो में हम देख रहे हैं पहले इंक्रीज हो रहा है, देन फोर के बाद डिक्रीज होना स्टार्ट हो रहा है, तो हम रो के बाद इफ कंडीशन लगाएंगे कि मेरा जे कंडीशनल ऑपरेटर लगाएंगे कि मेरा जे का फोर तक वैल्यू को इंक्रीज कीजिए, देन डिक्रीज करना स्टार्ट कीजिए। तो हम आ जाते हैं coding में और coding में कोड करते हैं। ओके, इस सारे वैल्यू को हम कोड कर लेते हैं किस प्रकार से मेरा वैल्यू कहाँ पर इंक्रीज किया है और कहाँ पर डिक्रीज किया है। ओके, तो इफ़ कंडीशन में हमको क्या लिखना है, मेरा इफ़ कंडीशन में क्या था, जे हमारा क्या था, J greater than equal to five, क्या था, फाइव माइनस के था, एंड ऑपरेट और ऑपरेटर का यूज़ किया था हमने, और क्या लगा एंड ऑपरेटर का यूज़ करके फिर उसके बाद जे क्या था, less than equal to less than equal to three plus K. तो ये तो वैल्यू मैंने लिख लिया। ओके, हमारा कंडीशन इफ वाला पूरा हो चुका है। प्रिंट एफ में क्या करवाना है, स्टार प्रिंट करवाना है, स्टार प्रिंट करवा दिए हमने। अब उसके बाद इफ कंडीशन में हमको क्या लिखना है, मैंने अब क्या है, हमने कॉलम यानी रो को हम लोग कंसीडर किया था, तो हमको रो के बाद ही हमारा चेंजेस होगा, यानी रो के बाद आई का वैल्यू, आई का वैल्यू मेरा जब less than less than equal to four हो तब कंडीशनल ऑपरेटर का यूज़ करके के का वैल्यू को हमने प्लस प्लस किया है। देन उसके बाद के का वैल्यू क्या कर दो, माइनस माइनस कर दो। तो ये हमारा कंडीशन भी हो गया, ये कंडीशन भी सेटिस्फाई करेगा क्योंकि हमने यहाँ पर आर हमको क्या करना है, के का वैल्यू को ज़ीरो से इनिशियलाइज करना है, क्योंकि के का वैल्यू पहले से हम कुछ कंसीडर नहीं कर सकते जब तक रो और कॉलम में नहीं होगा। तो अब हम इस प्रोग्राम को कंपाइल और रन करके देखते हैं। हमारा पूरा coding तैयार हो चुका है। हमने इफ़ कंडीशन निकाल लिया है। हमने इफ़ कंडीशन को सेटिस्फाई कराने के लिए के का वैल्यू एक अलग से माना है, जिसका वैल्यू फोर तक इंक्रीज करवाया है, देन फोर के बाद डिक्रीज करवाया है। तो ये सारा कंडीशन मैंने मान चुका है और सारा कंडीशन ये सेटिस्फाई की ओर आगे बढ़ रहा है। तो अब हम इसको प्रोग्राम को कंपाइल और रन करते हैं। तो अब प्रोग्राम कंपाइल हुआ और रन हुआ। तो प्रोग्राम चलिए कंपाइल और रन हो चुका है। जो Pattern हमको प्रिंट करवाना था वो यहाँ पर प्रिंट हो चुका है। ये coding को आप बहुत ही अच्छे से ध्यान से देखिए कि ये Pattern को प्रिंट करवाने के लिए हमने क्या कोड्स का यूज़ किया है। हम, हमने वही फोर स्टेप्स को फॉलो किया, बस थोड़ा सा स्मॉल चेंजेस किया है और हमारा ये Pattern प्रिंट हो चुका है। तो एक बार फोर स्टेप्स को हम देख लेते हैं और जो Pattern प्रिंट करवाया है उसको भी एक बार मिला लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमको ये Pattern प्रिंट करवाना था, टेंथ नंबर Pattern, और वही Pattern हमारा यहाँ पर प्रिंट हो चुका है। तो ये coding को, ये स्टेप्स को आप अच्छे से फॉलो कीजिए। ये स्टेप बहुत ही एकदम इवेलेट किया हुआ है। ये स्टेप्स को अच्छे से फॉलो कीजिए और ये स्टेप को फॉलो करने के बाद आप किसी भी coding प्रोग्राम को, किसी भी Pattern को आसानी से प्रिंट करवा सकते हैं। तो आज का वीडियो लेक्चर मेरा यहीं पर समाप्त होता है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, डिफिकल्टीज हो, आप कमेंट ज़रूर कीजिए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर आता रहे। और आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप कमेंट ज़रूर कीजिए। तो आज का वीडियो लेक्चर मेरा यहीं पर समाप्त होता है। Thank you students.